जय हिंद aspirants, welcome back to our platform join MNS Academy. आज के वीडियो में हम रीजनिंग देखेंगे, ठीक है। रीजनिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होते जा रहा है MNS का, क्योंकि जहां एक दो क्वेश्चन आते थे उसके बजाय अब पाँच से आठ क्वेश्चंस रीजनिंग के आ रहे हैं। Okay, five to eight questions reasoning के आते हैं। सो इसलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर या बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। अब रीजनिंग के बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, अलग अलग टाइप में रीजनिंग को भी क्लासीफाई किया जाता है। हम देखेंगे वन बाय वन की रीजनिंग के कौन कौन से टाइप्स होते हैं और हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है। सो, आज जो हम सबसे फर्स्ट टॉपिक करने वाले हैं रीजनिंग के अंदर वो है Analogy, ठीक है। सो Analogy क्या होता है, उसके टाइप्स क्या क्या हैं, उसके एग्जाम्पल्स एंड साथ ही साथ लास्ट में कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे ताकि ये टॉपिक आपका कम्प्लीटली क्लियर हो जाए, ठीक है। वैसे आपको इसके क्वेश्चन बैंक भी प्रोवाइड किए गए हैं आपके कंटेंट में। आपका अगर ये टॉपिक क्लियर हो जाता है तो उसके बाद जाके आप क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, ठीक है। सो, सबसे पहले Analogy. Analogy क्या होता है? Analogy मीन्स सिमिलैरिटी और कॉरेस्पॉन्डेंस या having similar feature. So analogous and homologous organ हमने बायो में पढ़ा है, ठीक है। सो Analogy और एनालॉगस वहीं से आया है। सो, जिसमें सिमिलर फीचर्स होते हैं, सो, वैसे ऑर्गन को हम एनालॉगस ऑर्गन बोलते थे। सो Analogy का मतलब वही होता है, मतलब हैविंग सिमिलर फीचर। अब इसमें आपको Questions कैसे दिए जाते हैं, ठीक है। In questions based on analogy a particular relationship between words and letters number is given. Word, letter या नंबर के बीच में आपको एक रिलेशनशिप दिखेगा, ठीक है, जिसमें सिमिलर रिलेशनशिप दिखेगा आपको, और साथ ही साथ फिर आपको दूसरे वर्ड्स भी दिखेंगे या नंबर्स या लेटर्स दिखेंगे, उसमें भी उसी टाइप से रिलेशन होगा और आपको आइडेंटिफाई करके आंसर अपना प्रोवाइड करना होता है। सिर्फ ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, बहुत ईजी क्वेश्चंस होते हैं इसके, ठीक है। अब टाइप्स ऑफ क्वेश्चन अगर उसको ब्रॉडली क्लासीफाई किया जाए तो क्या हो सकता है? सो, इसका टाइप वन है word analogy. So this type of analogy covers every type of relationship that one can think. आप कोई भी रिलेशनशिप सोच सकते हो, वो सारी वर्ड Analogy में कवर हो जाती है, ठीक है। There are many ways of establishing a relationship. बहुत सारे वेज है जिसमें हम वर्ड्स के बीच में रिलेशनशिप एस्टैब्लिश कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि क्वांटिटी और यूनिट के बीच में, वर्कर्स एंड टूल के बीच में, कॉज एंड इफेक्ट के बीच में, word synonyms and words antonym के बीच में, कंट्री एंड कैपिटल के बीच में। जैसे आपको बता देगा कि इंडिया का कैपिटल दिल्ली है, ठीक है, तो चाइना का कैपिटल क्या है। और ऐसा क्वेश्चन आया है, ऐसा आया है कंट्री एंड करेंसी के ऊपर, प्रीवियस ईयर ही आया है, ठीक है, कि चाइना की करेंसी को क्या बोलते हैं, और वो एक रीजनिंग के फॉर्म में ही आया था।
ठीक है, देन एनिमल एंड उनके यंग वंस के बीच में, मेल एंड फीमेल के बीच में, animal and its resting place, game and place of playing, ठीक है, occupation, the working place, the work, study या टॉपिक। तो आपको बेसिकली हर चीज़ के बारे में नॉलेज होती है तभी आप रीजनिंग कर पाते हो, ठीक है। ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं होते, बस आपको ये एस्टैब्लिश करना होता है कि उनके बीच का रिलेशन क्या है। अगर आपने करेक्टली पहचान लिया तो आपके क्वेश्चन आराम से बन जाएंगे, मतलब पाँच से आठ मार्क्स आपके हो गए। अब हम इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। Choose the word which will complete the second pair in the same way as first pair. हमें अभी एक वर्ड चूज़ करना है जो सेकेंड पेयर को कंप्लीट करेगा, जैसे कि फर्स्ट पेयर कंप्लीट है। फर्स्ट पेयर क्या है? न्यूज़पेपर, प्रेस। सो क्लोथ का जो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दिया है उसकी जगह क्या होना चाहिए, ठीक है, टेलर, फाइबर, मिल या textile. Correct answer is option C. कैसे? As newspaper is prepared in press, newspaper को प्रेस में प्रिपेयर किया जाता है, उसी तरीके से क्लोथ को मिल में मैन्युफैक्चर्ड किया जाता है। Okay, I hope this is clear. Let's see another example. यहाँ पे भी आपको यही करना है, select the related pair that has same relation as the original pair of word. Original pair क्या है हमारे पास अभी? रैबिट, एनिमल। रैबिट एक एनिमल है। इसी तरीके से सन क्या मून है, लॉयन क्या बर्ड है, पेंटागन क्या फिगर है, या एनिमल काउ है। अब आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा बी एंड डी में, आई एम श्योर, बट इसका करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन बी। कैसे? यहाँ पे पहले क्या दिया हुआ है? रैबिट दिया है और फिर बताया है रैबिट एक एनिमल है। अगर यहाँ पे पहले काउ दिया होता और उसके बाद यहाँ एनिमल लिखा होता तब ऑप्शन डी करेक्ट होता, ठीक है। सो ऑप्शन डी इसलिए रॉन्ग हो गया क्योंकि उन्होंने पहले बता दिया एनिमल काउ नहीं है, ठीक है, काउ एक एनिमल है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? Option B. पेंटागन क्या है? एक फिगर है। नेक्स्ट पे आते हैं टाइप टू। टाइप टू क्या है? नंबर एनालॉजी, ठीक है। In this type of analogy number are given in a pair और a group of one side. Numbers दिए रहते हैं एक पेयर में या ग्रुप में एक साइड में, जो कैंडिडेट होता है उसको दूसरा साइड के रिलेशन फाइंड करना होता है, ठीक है। Then find the number और the group of the number which will be replace the question mark. आपको क्वेश्चन मार्क, डैश ऐसे कुछ भी दे देते हैं, ब्लैंक दे देंगे कि यहाँ पे क्या आना चाहिए, ब्लैंक में क्या आना चाहिए, या क्वेश्चन मार्क जहाँ लगाया उसकी जगह क्या आना चाहिए, तो आपको वही खोजना होता है, ठीक है। The relationship in the number analogy can be of the following type. किस किस टाइप के हो सकते हैं? इवन एंड ऑड नंबर्स, ठीक है, odd numbers and even number ये सबको पता है, बेसिक्स है। ऑड नंबर्स क्या होते हैं? जो टू के मल्टीपल नहीं होते।
और इवन नंबर क्या होता है, जो टू से कम्प्लीटली डिवाइड होता है, जैसे कि टू, फोर, सिक्स, एट, ये सब होता है आपका इवन नंबर। ऑड नंबर हो गया वन, थ्री, फाइव, ठीक है। नेक्स्ट किस टाइप का रिलेशन हो सकता है, multiplication and division of number, then addition and subtraction of number, square, cube root of numbers. तो आपको बेसिक जो स्क्वायर्स होते हैं वो भी आपको याद रखना होगा, ठीक है। जैसे टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ठीक है। ऐसे बेसिक जो स्क्वायर्स होते हैं आपने ट्वेंटी तक सबने याद किए होंगे, मुझे पता है। सो, इस टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं। सो, ये एक Analogy का टाइप है, ज़रूरी नहीं आपको नंबर से आए, मुझे पता है नंबर से काफ़ी लोगों को डर लगता होगा यहाँ पे, पर ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन आते नहीं है और थोड़े से आप प्रैक्टिस करोगे तो आप ये भी कवर कर लोगे, ठीक है, क्योंकि ये reasoning के टाइप के अंदर का एक टाइप है, ठीक है। reasoning के पहले बहुत सारे टाइप्स हैं और reasoning के टाइप के अंदर ये एक टाइप है, तो बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि इससे क्वेश्चन आए, लेकिन आपको प्रैक्टिस करनी है फिर भी। Okay, now let us see an example. Complete the second pair in the same way as first. Now what is our first pair? 20 and 11. Second pair क्या है? 102 and question mark. तो यहाँ पे क्या आना चाहिए? 49, 52, 65 या 85। करेक्ट आंसर क्या है? देखिए, firstly we will check the relationship between first pair. First pair के बीच में क्या रिलेशन है? 20 और 11 के बीच में क्या रिलेशन दिख रहा है वो देखो। सो, यहाँ पे क्या रिलेशन है, 20 को इन लोगों ने 2 से डिवाइड करा है, ठीक है, और उसमें 1 प्लस किया है। सो, 20 को 2 से डिवाइड करने पे आया 10 एंड 10 में हमने जब 1 प्लस किया तो आ गया 11। सो, इसमें ये रिलेशन है, ये उसका हाफ का प्लस वन है। सो 102 को जब 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, 51 आएगा, ठीक है। एंड 51 में जब हम 1 प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा, 52। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 52। अब देखो ये क्वेश्चन कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था, अगर आप प्रैक्टिस करोगे आपको पता होगा हाँ ऐसे रिलेशंस भी हो सकते हैं, इसका स्क्वायर भी हो सकता है, उसमें प्लस माइनस भी किया जा सकता है, डिवाइड भी करके आता है, तब आपको पता होगा कि हाँ ऐसे ऐसे होके क्वेश्चंस आते हैं तो ये रिलेशन हो सकता है। नहीं तो अगर आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा होगा या किसी बच्चे ने भी जो पढ़ के नहीं गया होगा वो तो खुद सोचते ही रह जाएगा कि ट्वेंटी और इलेवन के बीच में क्या रिलेशन है, उसको कभी समझ नहीं आएगा कि ऐसे किया है इस क्वेश्चन को सॉल्व। और अभी आपने एग्जाम्पल देखा, सोल्यूशन देखा, तो आपको लग रहा होगा ना कि कितना ईजी है ये। सो, इस सेशन को देखने के बाद कंप्लीटली Questions खुद से भी प्रैक्टिस करना, ठीक है। आपको क्वेश्चन बैंक भी दे दिया है, कहीं खोजने की भी आपको ज़रूरत नहीं है, तो अपनी नोटबुक लेके प्रैक्टिस करना और क्वेश्चन के साथ साथ आंसर्स भी हमने दिए हुए हैं। So make sure to give your time for that, okay.
Now next example is example number 4. इसमें भी आपको क्या करना है, choose the set of number from the 4 alternative set that are similar to the given set. अभी आपको एक सेट दिया है, ठीक है, और आपको इसका नेक्स्ट सेट चूज करना है। आपको चार अल्टरनेटिव ऑप्शंस दिए हुए हैं। सो क्या सेट है हमारे पास, 6, 10 एंड 16, और ऑप्शंस है 9, 12, 18, 5, 10, 15, 6, 11, 12 एंड 7, 11, 17। सो अभी यहाँ पे रिलेशन देखो क्या है। सो पहला नंबर है 6 एंड दूसरा नंबर है 10। सो कितने का गैप है यहाँ, 4 का, तो यहाँ पे इन्होंने 4 प्लस किया है। Now next number is 10 and उसके बाद है 16, तो यहाँ पे 6 प्लस किया है, तो मतलब ये लोग इवन नंबर प्लस कर रहे हैं with in increment. Okay, so ये रिलेशन है, तो हमें देखना है कौन से ऑप्शन में ऐसा रिलेशन हमें मिल रहा है। सो लेट्स सी। सो यहाँ 9 के बाद 12 है, तो ये तो पहले ही रॉन्ग हो गया, ठीक है। 9 में अगर हम 4 प्लस करेंगे तो 13 होगा, 9 में 3 प्लस करने पे 12 होता, तो हमारा ऑप्शन ए इज रॉन्ग। यहाँ पे 5 के बाद सीधा 10 है, तो ये भी रॉन्ग हो गया, यहाँ पे 5 ऐड हो गया, ठीक है, जबकि हमें कितना चाहिए, 4 एडिशन हो रहा है एंड उसके बाद 6 का एडिशन हो रहा है। यहाँ पे भी 5 ऐड हो रहा है इन दोनों के बीच में, सो हमारे पास बच रहा है ऑप्शन डी। इसको सॉल्व भी करके देख लेते हैं। 7 प्लस 4 11 होता है, ठीक है, एंड 11 प्लस 6 17 होता है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो गया इसका, ऑप्शन डी। अब टाइप 3 पे आते हैं। आई होप टाइप 2 सबको समझ आ गया हो, ठीक है। ये है alphabet analogy. In this type there is a relationship between the given alphabet और the group of letter. Alphabets या ग्रुप ऑफ लेटर के बीच में रिलेशन होता है। The candidate has to remember the position of letter in English alphabet order and find out the relationship between the given letter और द ग्रुप ऑफ लेटर्स। आपको अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर याद होने चाहिए, ठीक है, सबको ए बी सी डी याद होगा, आई होप उसी को ही अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर बोला है, ठीक है। और आपको रिलेशन फाइंड करना है, देन आपके पास जो ऑप्शंस दिए गए होंगे आपको देखना है कि फर्स्ट पेयर और सेकंड पेयर्स के बीच में क्या रिलेशंस है और कौन सा आपका आंसर फिट बैठ रहा है, ठीक है। द जो रिलेशनशिप होते हैं वो किस टाइप से होते हैं, वॉवल या कॉन्सोनेंट के बीच में वॉवल्स क्या होते हैं, ए ई आई ओ यू, ये वॉवल्स होते हैं, बाकी सारे लेटर कॉन्सोनेंट्स होते हैं। फिर इंक्रीजिंग या decreasing order of position of letters हो सकता है, ठीक है। रिवर्स ऑर्डर मतलब सी बी ए ऐसे दे सकते हैं, ठीक है। और आपको फिर एक और पेयर दे देंगे, आपको बताएंगे रिवर्स ऑर्डर में चेक करके देखो, कोई लेटर स्किप करके दे दिया, मतलब ए दिया उसके बाद बी छोड़ दिया, सी दे दिया, डी छोड़ दिया, ई दे दिया, तो आपको बस उसका रिलेशन देखना है कि कैसे आपको क्वेश्चन प्रोवाइड किया गया है, दैट्स इट, ओके।
सो अब एक इसका भी एग्जाम्पल देख लेते हैं। Choose the word or letters which will replace the question mark. Question mark कहाँ है? यहाँ पे है। क्वेश्चन मार्क को हमें रिप्लेस करना है। सो ये हमारा फर्स्ट पेयर है एंड ये सेकंड पेयर है, तो हमें देखना है फर्स्ट पेयर क्या है, A F K P, then B G L Q, और सेकंड में हमारा सी एच एम आर। अब इसके जैसे देखना है तो उसके लिए हमें पहले क्या देखना होगा कि इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है। सो देखो यहाँ पे ए में हम अगर वन और लेटर प्लेस करेंगे तो बी आएगा इधर, ठीक है। तो ए के बाद एक इंक्रीज़ किया तो बी आया, एफ के बाद क्या आता है जी, के के बाद क्या आता है एल, और पी के बाद क्या आता है यू। तो सब में वन वन लेटर इंक्रीज़ कर दिया है। तो सेम यहाँ पे भी होगा, सी के बाद क्या आना चाहिए डी, और देखो चारों ऑप्शन में आपको डी ही दिया हुआ है, ठीक है, चारों ऑप्शन में आपको डी दिया हुआ है। देन एच के बाद क्या आना चाहिए, अल्फ़ाबेट्स याद रखने होंगे आपको। एच के बाद आता है आई, तो डी के बाद आई कहाँ है, ऑप्शन ए में। तो आपको दो वर्ड ही करोगे ना तो आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो option A is the correct answer. So अब हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं based on all three types which we have studied till now, ठीक है। कौन कौन से थ्री टाइप्स पढ़े? Word analogy, number analogy and alphabet analogy. ये तीन टाइप हमने पढ़े अंडर एनालॉजी, ठीक है। तो ये रीजनिंग का कौन सा चैप्टर है, एनालॉजी, और इसके अभी तीन टाइप्स हम कर चुके हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, question number one, a cow is to a calf as a goat is to. Cow अगर काफ से रिलेटेड है किसी रिलेशनशिप में तो गोट से क्या रिलेटेड होगा। सो काउ के किड को, बेबी को, यंग वन को हम काफ बोलते हैं, उसी तरीके से गोट के यंग वन को हम किड बोलते हैं, ठीक है। ये बहुत बेसिक है, आपने फर्स्ट क्लास में यूकेजी में पढ़ा होगा, ठीक है। Next one is pitch is related to cricket, in the same way arena is related to. Pitch किसका होता है, क्रिकेट की पिच होती है, तो अरीना किसका होता है, टेनिस, जिम्नास्टिक, बैडमिंटन या रेसलिंग। सो रेसलिंग का अरीना होता है, option D will be the correct answer. Next is tobacco is related to cancer. So इसका आपको नेक्स्ट अल्टरनेटिव बताना है क्या होना चाहिए, milk, food, bird, flower, soil erosion या मॉस्किटो, मलेरिया। सो टबैको की वजह से कैंसर होता है, ठीक है, ये रिलेशन यहाँ पे हो रहा है कि टबैको की वजह से कैंसर होता है, तो क्या मिल्क के वजह से फूड होता है? नहीं। बर्ड की वजह से फ्लावर होता है, सॉइल की वजह से इरोजन होता है, या मॉस्किटो की वजह से मलेरिया होता है। सो मॉस्किटो की वजह से मलेरिया होता है, ठीक है, तो option D is the correct answer.
Next is question number 4. Cyclone is related to anticyclone. In the same way, flood is related to. Cyclone जो है उसका ऑपोजिट हो गया एंटी साइक्लोन, तो फ्लड का ऑपोजिट क्या होगा यहाँ पे, ये देखना है हमें, ठीक है। डेवेस्टेशन, हैवैको, रिवर या ड्रॉट। फ्लड अगर नहीं आएगी तो डेवेस्टेशन हो गया किसी को, डेवेस्टेशन तो यहाँ पे कोई रीज़न ही नहीं बनता, ये भी रीज़न नहीं बनता। फ्लड से बहुत ज़्यादा पानी आता है तो रिवर हो सकता था, लेकिन यहाँ पे हमें ऑपोजिट रिलेशन देखना है तो ड्रॉट आएगा, बहुत ही सिंपल सा है, सूखा पड़ जाएगा ना अगर पानी नहीं आएगा तो। Next question is doctor is related to patient as in the same way lawyer is related to. So doctor और पेशेंट के बीच में क्या रिलेशन है? डॉक्टर पेशेंट से डील करता है, ठीक है, उनको ट्रीट करता है, तो लॉयर किसको देखता है, किससे डील करता है, किससे ट्रीट करता है? कस्टमर को नहीं, मैजिस्ट्रेट को नहीं, क्रिमिनल को। क्रिमिनल को कौन करता है? पुलिस करता है, ठीक है। लॉयर अपने क्लाइंट से डील करता है। So option D will be the correct answer. Next question is question number 6. Maharashtra is to India in the same way Texas is to, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन आया था आपका इस बार, तो आपको ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस थोड़ी ज़्यादा करनी है। महाराष्ट्र इंडिया से रिलेटेड है, किस तरीके से? इंडिया का एक स्टेट है महाराष्ट्र, ठीक है, तो टेक्सास किसका स्टेट है? अब आप बोलोगे कि बाहर की कंट्री का भी स्टेट्स याद करना पड़ेगा क्या मैम? तो ऐसा नहीं है, टेक्सास बहुत ही पॉपुलर स्टेट है, ठीक है, एंड ये आपसे एज्यूम किया जा रहा है कि आपको ये पता होगा, इसीलिए तो टेक्सास जो है यूएसए का एक पार्ट है या स्टेट्स है, ठीक है। सो इसका करेक्ट आंसर हो गया option D. Next question is question number 7. Bow is related to arrow, pistol is related to. क्या होना चाहिए? बुलेट, गन, शूट या राइफल? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है। Arrow is released from the bow, ठीक है, arrow is released from the bow. In the same way bullet is released from the pistol. Okay, next question is question number 8. Axe, wood cutter, needle. जो वुड कटर है वो वुड को कट करता है थ्रू एक्स। निडल से क्या होता है? निडल से टेलर जो होता है वो कपड़े सिलता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option C, tailor. Next question is question number 9. King is related to throne, rider is related to what? King और थ्रोन के बीच में क्या रिलेशन है? किंग जो है वो थ्रोन पे बैठता है, ठीक है, राजगद्दी पे बैठता है, तो राइडर किस पे बैठता है? चेयर, हॉर्स, सीट या सैडल?
राइडर जो है वो सैडल पे बैठता है, ठीक है, हॉर्स के ऊपर सैडल रखा जाता है एंड उस पर बैठता है राइडर। तो हॉर्स यहाँ पे आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया है, ठीक है। Horse is not the right answer, saddle is the correct one. Option D is the right answer. Next is coin is related to mint, brick is related to. तो मिंट में कॉइन्स बनती है, नोट छपते हैं, ठीक है, पैसे बनते हैं। ब्रिक्स कहाँ बनते हैं? फॉन्ड्राई, फर्नेस, सीमेंट्री या क्लेन। ब्रिक्स बनते हैं क्लेन में, ठीक है। Option D is the correct answer. अब आपको नंबर वाले क्वेश्चंस आ गए हैं, ठीक है, 11 से 18 तक। Question number 11, 62 is related to 145, ठीक है। अभी आपको नेक्स्ट दो रिलेशन बताने हैं। अब पहले हम इन दोनों वर्ड्स के बीच का रिलेशन देखते हैं, ठीक है। सो 62 और 145 के बीच में क्या रिलेशन है? तो 8 का अगर आप स्क्वायर करोगे तो 64 आता है, ठीक है, और 64 में जब 2 माइनस अगर हम करेंगे तो 62 आएगा। सो पहला ऐसे दिया है। And next is 145। सो अगर 12 का स्क्वायर करते हैं हम तो होता है 144 और उसमें प्लस 1 किया है, तो यहाँ पे जो स्क्वायर था उससे माइनस टू किया है एंड यहाँ पे जो स्क्वायर है उसमें प्लस वन किया है। तो जो यहाँ पे नीचे होगा वहाँ पे भी हमें यही देखना होगा कि फर्स्ट नंबर में माइनस टू हो रहा है एंड सेकेंड नंबर में किसी स्क्वायर का प्लस वन हो रहा है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, ठीक है। मैं आपको करके बता देती हूँ। 11 का अगर आप स्क्वायर करोगे तो 121 आएगा एंड 121 में जब हम माइनस टू करते हैं तो 119 आ जाता है, ठीक है। एंड नेक्स्ट नंबर इज 15 का स्क्वायर, 15 का स्क्वायर इज 225 एंड, एंड 225 में जब आप प्लस वन करोगे तब आपका आ जाएगा 226। तो correct answer is option B. Next question क्या है देखो, 63 एंड 21, 27 डैश। अब ये बहुत ही ईजी है, 63 को 3 से डिवाइड करा तो 21 आ गया, ठीक है। इसी तरीके से 27 को 3 से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, 9। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो गया। Next is question number 13, 85 and 42 and next number is 139 और क्वेश्चन मार्क। तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आना चाहिए, 85 में से 1 माइनस करके, ठीक है, तो क्या हो जाएगा 84 और 84 को 2 से डिवाइड किया है तो यहाँ पे 42 आ गया। सो ये रिलेशन है minus one and divided by two. तो यहाँ पे भी आपको यही करना है, minus one divided by two. इसको माइनस वन से कर देंगे तो ये एक इवन नंबर हो जाएगा और आराम से डिवाइड भी हो जाएगा। सो ये हो गया 138 एंड 138 को डिवाइड कीजिए 2 से तो क्या आ जाएगा 69। Okay, correct answer is option B.
Next is question number 14. 9 is similar to 24, question mark is similar to 6. Question mark की जगह क्या आना चाहिए? 1, 2, 5 या 3। सो यहाँ पे रिलेशन देखिए क्या है, 9 को 3 से मल्टीप्लाई किया है तो 27 आया और माइनस 3 कर दिया तो 24 आया। अब यहाँ पे कोई ऐसा वर्ड आना चाहिए जिसको हम 3 से मल्टीप्लाई करें और माइनस 3 करें तो 6 आए, तो वो कौन सा वर्ड होगा? डी। ठीक है, 3 को जब हम 3 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 9 आता है और 9 को जब हम 3 से माइनस करते हैं तो 6 आएगा। ठीक है, ऑप्शन डी जो है ये करेक्ट आंसर हो गया। Next question is question number 15. 8 is similar to 66. In the same way question mark is similar to 38. 8 और 66 में क्या रिलेशन है? 8 का स्क्वायर क्या होता है? 64, और 64 में 2 प्लस किया गया है तो आया है 66। अब किसका स्क्वायर 38 के आसपास होता है? देखो 6 का स्क्वायर, ठीक है, 6 सिक्स ज़ा 36, तो 6 का स्क्वायर जब हम 6 के स्क्वायर में 2 प्लस करेंगे, मतलब 36 में 2 प्लस करेंगे तो आ जाएगा 38। तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आना चाहिए? 6। एंड 6 कौन सा ऑप्शन है? Option B. Next is question number 16. 64 is similar to 8. In the same way 289 is similar to. So 8 का स्क्वायर होता है 64, ठीक है, 8 एट ज़ा 64। अब आपको बताना है कि किस नंबर का स्क्वायर होता है 289, तो ये होता है 17 का स्क्वायर। मल्टीप्लाई करके देखो, 17 इंटू 17 289 आएगा। इसलिए मैं बोल रही थी 20 तक स्क्वायर्स याद करके रखो, अगर आपका नंबर पे कोई भी क्वेश्चन आता है तो आपको आसानी रहेगी, या बेसिक आपको 20 तक टेबल्स भी याद ही होने चाहिए। ठीक है, सो इसका करेक्ट आंसर है option A. Next question is question number 17. 23 is related to 72. In the same way 30 is related to question mark. 38 question mark से रिलेटेड है, क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आना चाहिए? तो उसके लिए पहले इन दोनों का रिलेशन देखते हैं। 23 एंड 72 में क्या रिलेशन है? सो इसको 3 से मल्टीप्लाई किया है और इसमें 3 प्लस किया है, तो 23 इंटू 3 करो 69 हो जाएगा, और 69 में 3 प्लस किया है तो आ गया 72। उसी तरीके से नेक्स्ट वाला भी है, तो 38 में आपको 3 मल्टीप्लाई करना है प्लस 3 करना है, तो 38 मल्टीप्लाई बाय 3। सो जब आप इसको 3 से मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा 114, और 114 में 3 प्लस करेंगे तो आ जाएगा 117। क्वेश्चन, इसका करेक्ट आंसर होगा option B. Question number 18, 63 is related to 36, तो यहाँ पे क्या आना चाहिए? बहुत सिंपल है, वर्ड को उल्टा कर दिया है। ठीक है, 94, 49, 35, 54, फोर्टी सेवन सेवेंटी टू देख के ही पता चल रहा है यार इसका क्या है, ऑप्शन ए, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा नाइन्टी फोर और फिर उसको उल्टा कर दिया, फोर को पहले ला दिया है, नाइन को पीछे कर दिया है। ऐसे सिंपल से क्वेश्चन भी आ सकते हैं, ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं बहुत जिसमें दिमाग लगाना हो, ठीक है। सो नंबर पे जितने भी टाइप के क्वेश्चन आ सकते थे मैंने आपको बता दिया। अब नेक्स्ट चलते हैं हम किस पे, अल्फ़ाबेट पे, ठीक है। सो नाइनटीन से लेके ट्वेंटी फाइव तक जब हम क्वेश्चन करेंगे वो अल्फ़ाबेट पे बेस्ड होंगे। अब देखते हैं नाइनटीन्थ क्वेश्चन, रिलेशन देखिए, A Z B Y is similar to C X D W. In the same way E V F U is similar to what. तो यहाँ पे रिलेशन देखो, ए के बाद यहाँ पे सी दिया है, ठीक है, मतलब बी छोड़ के सी दे दिया, जेड के बाद यहाँ पे एक्स आया है। सो यहाँ पे ये बैकवर्ड गए हैं, ठीक है, एक्स वाई जेड होता है तो वाई छोड़ के एक्स आया है, ठीक है। बी के बाद यहाँ पे डी दे दिया है, सी छोड़ के एंड वाई के बाद डब्लू। तो रिलेशन क्या है, एक वर्ड को छोड़ के लाए हैं, एक वर्ड में फॉरवर्ड जा रहे हैं दूसरे वर्ड में बैकवर्ड, लेकिन एक वर्ड स्किप करके। तो अभी ई के बाद क्या आना चाहिए, ई के बाद एफ आता है, उसके बाद जी आता है, ठीक है। तो एफ हमें छोड़ देना है तो जी आना चाहिए। तो देखो सारे ऑप्शन में, मैक्सिमम ऑप्शन में फर्स्ट वर्ड हमारा क्या है, जी है, तो ऑप्शन बी को कट कर दो, फर्स्ट वर्ड हमारा आना चाहिए जी। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड क्या दिया है, वी, तो वी से हम बैकवर्ड जाएंगे। सो टी यू वी आता है तो यू को छोड़ देंगे, तो उसके बाद क्या आना चाहिए, टी, तो यहाँ पे आएगा टी। तो देखो अभी मिल गया हमें अब हमारा आंसर, कौन सा है, ऑप्शन सी, ठीक है। सो जी टी एच एस ये आना चाहिए हमारा करेक्ट आंसर। आगे कभी करके देख लो अगर डाउट हो रहा है तो। एफ के बाद क्या आता है, एफ जी एच, तो जी हम छोड़ देंगे, एक स्किप करके नेक्स्ट वर्ड लेना है तो यहाँ पे एच आ जाएगा। अब आपको पूरा कंफर्म हो जाएगा कि यही आंसर है, ठीक है। तो option C is the correct answer. Next question is question number twenty, A H O P C K S W. A H O P is related to C K S U in the similar way B J M R is related to. So अब इसका रिलेशन देखो, यहाँ पे भी यही है, एक वर्ड को छोड़ा है, ए के बाद बी छोड़ के सी, फिर एच के बाद आई और जे को छोड़ दिया है और के लिया है, दो छोड़ दिया है, ठीक है। सो यहाँ पे एक वर्ड छोड़ा, यहाँ पे दो, यहाँ पे तीन छोड़ रहे हैं, ठीक है। ओ के बाद क्या आता है, पी क्यू आर, उसके बाद हमने एस लिया है, तो यहाँ पे क्या छोड़ दिया, तीन लेटर्स छोड़ दिए, एंड लास्ट इज पी, और यहाँ पे फोर लेटर्स छोड़ दिए है और यहाँ पे यू लिया है। सो रिलेशन क्या है, फर्स्ट में एक लेटर छोड़ा, फिर दो, फिर तीन, फिर चार। तो यहाँ पे बी के बाद क्या आना चाहिए, बी के बाद जो भी ऐसा लेटर आएगा जहाँ पे हम एक छोड़ रहे हैं तो बी के बाद डी आना चाहिए, ठीक है। सो ऑप्शन डी को कट कर दो, ऑप्शन ए को कट कर दो। अब हमें बी या सी में से ही हमारा कोई आंसर है। तो सबसे पहले क्या आ रहा है, D. So J K L M, ठीक है, जे के बाद क्या आता है, के एल एम, तो हमें दो लेटर छोड़ने हैं तो हम के और एल को छोड़ देंगे, उसके बाद क्या लेंगे, एम। तो डी के बाद हमारा आना चाहिए एम, हमें हमारा आंसर मिल गया। Option B is the correct answer. This is really not difficult, ये मैथ्स की तरह ही है, अगर आप प्रैक्टिस करोगे आपको पता है कहाँ पे कौन सा फॉर्मूला यूज़ होना है, कहाँ पे कैसे होता है, या आप ये भी प्रैक्टिस करोगे कि हाँ ऐसे रिलेशन भी बन सकते हैं, तो आपका बहुत आसानी से हो जाएगा। तो इसको प्रैक्टिस करना रीजनिंग को जितना हो सके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है D C B A is related to W X Y Z. In the same way I J K L is related to what? Simple है, बहुत सिंपल है ये तो। देखो उल्टा लिखा हुआ है ए ए बी सी डी, ठीक है, और डब्ल्यू एक्स वाई जेड। यहाँ पे क्या कर दिया है, एल के। सो यहाँ पे इन्होंने बैकवर्ड लिखा है एंड यहाँ पे सीधा लिखा है। यहाँ पे इन्होंने सीधा लिख दिया है तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, बैकवर्ड आना चाहिए। आई जे के एल होता है ना, तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, जो भी होना चाहिए वो बैकवर्ड में लिखा होना चाहिए। सो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है, O P Q R. Next question is question number 22, T S R is related to F E D, W V U is related to what? So यहाँ पे देखो हो क्या रहा है। सो यहाँ पे बैकवर्ड में लिखा हुआ है डी ई एफ होता है, ठीक है, और आर एस टी होता है, तो इसको भी बैकवर्ड में ही लिखा है। U V W X Y Z होता है ना, तो यू वी डब्ल्यू लिखा है। अब जो भी हम यहाँ पे नीचे लेटर देखेंगे उसको बैकवर्ड में ही होना चाहिए। करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन बी, ठीक है, के एल एम। क्या अब ये कोई बैकवर्ड में नहीं लिखा, अगर बी यहाँ होता तब ये करेक्ट होता, तो इसलिए ये रॉन्ग हो जाएगा। ऑप्शन बी करेक्ट है इसका। Next is mad is similar to J X A, run is similar to what? Relation देखो, एम के बाद यहाँ पे जे में कितना गैप आया है, 3 का। सो एम से 3 बैक जाओगे तो जे आएगा, ठीक है, ए से 3 बैक जाओगे तो एक्स आएगा, और डी से 3 बैक जाओगे तो ए आएगा, ठीक है। मतलब 3 लेटर का डिफरेंस है। ए के बाद देखो A B C D, okay, इधर से समझो तो 3 लेटर को छोड़ के यहाँ पे डी आ रहा है। उसी तरीके से जे के बाद के एल एम, ठीक है, और ए एक्स बैकवर्ड चला जाएगा। सो ये रिलेशन है, यहाँ पे 3 3 माइनस हो रहा है। रन में भी यही होगा। सो लेटर लिख लो अगर नहीं समझ आया तो, जैसे ओ पी क्यू आर, ठीक है, अभी हमें आर दिया है तो इससे 3 जब बैक जाएंगे तो क्या आ जाएगा, ओ। तो जो हमारा आंसर स्टार्ट होगा वो ओ से होगा, तो इसको कट कर दो, ठीक है। नेक्स्ट इज यू, यू से 3 बैक जाओ, यू से 3 बैक पे आर आएगा, ठीक है।
सो हमें हमारा आंसर मिल गया है। करेक्ट आंसर क्या है? Option D. Next is U H C D N, ठीक है, U H C D N, और इसको कोड किया हुआ है as a video. Next word है हमारा O K Z X D Q, इसको एज अ क्या लिखेंगे? सो बेसिकली एक एक वर्ड को एक्सीड किया हुआ है, या ये कह सकते हो कि एक वर्ड को बैक किया हुआ है इस वाले में। तो यू के बाद वी आता है, एच के बाद आई आता है, सी के बाद डी आता है, डी के बाद ई आता है और एन के बाद ओ आता है। तो ये वर्ड बन गया वीडियो। ओ के बाद क्या आता है? ओ के बाद आता है पी, के के बाद क्या आता है? एल, तो पी एल, देखो पी एल कहाँ है? सी में, ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो गया। जेड के बाद ये एक लूप बन जाता है, आप बोलोगे जेड के बाद तो कुछ नहीं आता, तो जेड के बाद पूरा लूप बन जाता है, तो जेड के बाद सीधा ए आ जाएगा, तो जेड के बाद ए लिखेंगे, पी एल ए, ठीक है, तो ऑप्शन सी ही हमारा करेक्ट आंसर है। And our last question is question number 25, E C E I N, यहाँ पे लिखा है एज अ नीस, ठीक है, वैनिश को किस में कोड करेंगे? बेसिकली इसको उल्टा करा है, ठीक है, उल्टा लिख दिया है, तो एन यहाँ आ गया, आई यहाँ आ गया, ई इधर आ गया, सी इधर आ गया और ई इधर आ गया। तो इसको भी आप उल्टा कर देंगे, एच इधर लिख देंगे तो पहले वर्ड होगा एच, देन होगा एस, देन होगा आई। तो देखिए कहाँ पे है एच एस आई, उसके बाद आएगा एन, उसके बाद आएगा ए और उसके बाद आएगा वी। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, ठीक है। सो आई रियली होप आपका ये पोर्शन क्लियर हो गया, ठीक है। रीजनिंग में अभी हमने सिर्फ एक ही टॉपिक किया है एंड वो टॉपिक है एनालॉजी। नेक्स्ट वीडियो में हम दूसरा पार्ट करेंगे रीजनिंग का। आई रियली होप आपको ये वीडियो कम्प्लीटली देखने के बाद कुछ चीज़ें समझ आई हो कि रीजनिंग क्या होती है, इसमें कितने टाइप्स होते हैं और हमें कैसे कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, और आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो। एंड अगर आपका इससे कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you so much for watching and keep practicing as much question as you can.